Hello everyone, welcome to you your YouTube channel The Concept. जय हिंद टू ऑल। आज हमारे पास इंपॉर्टेंट टॉपिक है Indian National Congress यानी कि INC। आज हम इस video lecture में इंपॉर्टेंट MCQs के बारे में बात करेंगे कि किस तरह के MCQs INC के टॉपिक से बन सकते हैं। इस video lecture में हम टॉप 65 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कशंस करेंगे और ये सारे के सारे क्वेश्चंस रिलेट करते हैं INC के साथ, जो कि आपके किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए इस interesting and important video lecture को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, in which year Indian National Congress was founded? INC की स्थापना किस वर्ष की गई? A option nineteen eighteen fifty seven, B option 1875, C option 1885, D option 1896। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 1885 को INC की फाउंडेशन रखी गई। सेकंड क्वेश्चन है, in which session of INC national anthem was sung for first time? INC के किस सेशन में पहली बार नेशनल एंथम यानी कि राष्ट्रीय गान गाया गया? A option 1890, B option 1896, C option 1906, D option 1911। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 1911 में पहली बार राष्ट्रीय गान गाया गया। Question number 3, in which session of Indian National Congress national song was sung for first time? INC के किस सेशन में नेशनल सॉन्ग राष्ट्रीय गीत पहली बार गाया गया? A option 1890, B option 1896, C option 1906, D option 1911। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 1896 में पहली बार राष्ट्रीय गीत को INC के सेशन में गाया गया। फोर्थ क्वेश्चन है, first Muslim president of INC. Indian National Congress का पहला मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन था? A option Abul Kalam Azad, B option Mohammad Ali Jinnah, C option M A Ansari, D option Badruddin Tyabji. इसका करेक्ट आंसर है बदरुद्दीन त्याबजी। ये पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे INC के। Fifth question, first English president of INC. Indian National Congress के पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट कौन थे? A option A O Hume, B option George Yule, C option Lord Curzon, D option Annie Besant. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी जॉर्ज यूल जो थे वो पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट थे INC के।
सिक्स्थ क्वेश्चन है, in which year Lucknow pact was signed? किस वर्ष लखनऊ समझौता यानी कि लखनऊ पैक्ट जो है वो साइन हुआ है? ए ऑप्शन 1906, बी ऑप्शन 1908, सी ऑप्शन 1914, डी ऑप्शन 1916। और ये काफी इंपॉर्टेंट है पेपर के पर्सपेक्टिव से भी। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, 1916 में लखनऊ पैक्ट साइन हुआ था। Seventh, the Lucknow pact was signed between. Lucknow जो समझौता था वो किस किस के बीच में साइन हुआ था? A option moderates and extremist यानी कि नरम दल और गरम दल के बीच में, B option INC and Hindu Mahasabha, Indian National Congress और हिंदू महासभा के बीच, C option Muslim League and Hindu Mahasabha, D option Indian National Congress and Muslim League. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, आईएनसी और मुस्लिम लीग के बीच में लखनऊ समझौता 1916 में साइन हुआ था। Eighth question, the Surat split was occurred between. Surat split जो था वो किस किस के बीच में होता? ए ऑप्शन नरम दल गरम दल यानी moderates and extremist, B option INC and Hindu Mahasabha, C option Muslim League and Hindu Mahasabha, D option INC and Muslim League. Correct answer है मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट। नरम दल और गरम दल के बीच में स्प्लिट यानी कि विभाजन देखा गया है आईएनसी का। तो जो गरम दल के लोग थे उन्होंने सूरत के सेशन में आईएनसी को छोड़ दिया था, इसी वजह से उसे नाम दिया गया Surat split. Ninth question, Surat split was occurred in which year? अब जो सूरत स्प्लिट था वो किस साल हुआ था, जिस दिन, जिस साल गरम दल के लोगों ने आईएनसी को छोड़ दिया? ए ऑप्शन 1905, बी ऑप्शन 1906, सी ऑप्शन 1907, डी ऑप्शन 1909। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 1907 में सूरत स्प्लिट हुआ था। Tenth question, Simon Commission was established in which year? Simon Commission की स्थापना किस वर्ष की गई? ए ऑप्शन 1926, बी ऑप्शन 1927, सी ऑप्शन 1928, डी ऑप्शन 1929। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन बी 1927। नवंबर 1927 में ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा घोषणा की गई कि एक साइमन कमीशन बनाया जाएगा भारत के लिए अपकमिंग गवर्नमेंट एक्ट के लिए, तो वो बनाया गया नवंबर 1927 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Simon Commission came India in which year? अब जो साइमन कमीशन बना वो भारत कब आया? ए ऑप्शन 1926, बी ऑप्शन 1927, सी ऑप्शन 1928, डी ऑप्शन 1929।
तो जैसे कि देखा साइमन कमीशन की Establishemnt हुई नवंबर 1927 में, तो भारत में आया ये फरवरी 1928 में। फरवरी 1928 में साइमन कमीशन भारत पहुँच गया। करेक्ट आंसर है C. Twelfth, Simon Commission came India at which place? जब साइमन कमीशन भारत आया तो वो किस स्थान पे आया था? A option Calcutta, B option Delhi, C option Madras, D option Bombay. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बॉम्बे। बॉम्बे में साइमन कमीशन आया था फरवरी 1928 भारत में। Question number 13, the president of 1922 session of INC. INC के 1922 के सेशन का प्रेसिडेंट कौन था? A option Motilal Nehru, B option Mahatma Gandhi, C option Sarojini Naidu, D option C R Das. इसका करेक्ट आंसर है option D C R Das. 1922 session का INC के प्रेसिडेंट थे सी आर दास। और इसी 22 के सेशन में निर्णय लिया गया था कि कुछ बड़े नेता जो हैं वो INC को छोड़ देंगे और वो एक अलग पार्टी बनाएँगे जिसका नाम रखा गया था Swaraj party. Fourteenth question, the venue of 1922 session of INC. 1922 session जो INC का था उसका वेन्यू यानी कि लोकेशन कहाँ पे थी? A option Gaya, B option Kanpur, C option Calcutta, D option Bombay. Correct answer है ए ऑप्शन, गया में हुआ था 1922 का INC का session. 15 question, the president of 1929 session of INC. 1929 INC के सेशन का प्रेसिडेंट कौन था? A option Jawaharlal Nehru, B option M A Ansari, C option Sardar Patel, D option Gopal Krishna Gokhale. तो इसका करेक्ट आंसर है ए ऑप्शन पंडित जवाहरलाल नेहरू 1929 के सेशन के प्रेसिडेंट थे। 16 question, the venue of 1929 session of INC. 1929 का जो INC का सेशन था वो कहाँ पे हुआ? A option Gaya, B option Karachi, C option Calcutta, D option Lahore. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी लाहौर। 1929 का सेशन हुआ था लाहौर में, जिसको प्रिसाइड किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। 17 question, the venue of 1927 session of INC. INC के 1927 के सेशन का वेन्यू कहाँ पे था? A option Gaya, B option Madras, C option Calcutta, D option Bombay. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मद्रास। मद्रास में हुआ था आपका 1927 का session. Question number 18, president of 1927 session of INC. 1927 के INC के सेशन का प्रेसिडेंट कौन था? A option Pandit Jawaharlal Nehru, B option M A Ansari, C option Sardar Patel, D option none of these. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी M A Ansari 1927 के सेशन के प्रेसिडेंट थे। Question number 19, youngest president of INC. सबसे युवा प्रेसिडेंट कौन था INC का, यानी कम उम्र में जो प्रेसिडेंट बना INC का? A option Pandit Jawaharlal Nehru, B option Dadabhai Naoroji, C option Sardar Patel, D option Abul Kalam Azad. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी अबुल कलाम आजाद सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट थे INC के। Question number 20, oldest president of INC. सबसे बुजुर्ग प्रेसिडेंट कौन थे INC के? A option Gopal Krishna Gokhale, B option Dadabhai Naoroji, C option Motilal Nehru, option D C R Das. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी सबसे ज्यादा उम्र के INC के प्रेसिडेंट थे। Question number 21, first session of INC was attended by number of delegates. जो INC का पहला सेशन हुआ था उसको कितने डेलीगेट्स यानी कितने लोगों ने अटेंड किया था? A option 52, B option 62, C option 72, D option 92। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 72 डेलीगेट्स ने पहले INC के सेशन को अटेंड किया था। Question number 22, second session of INC was held at which place? जो दूसरा सेशन था INC का वो किस स्थान पे हुआ था? A option Pune, B option Bombay, C option Lucknow, D option Calcutta. तो इसका करेक्ट आंसर है option D Calcutta. Second session जो हुआ था वो हुआ था कलकत्ता में। Twenty third question, in which session of INC Gandhi ji was appeared at INC platform for first time? INC के किस सेशन में गांधी जी को पहले बार INC के प्लेटफॉर्म पे देखा गया? A option 1900, B option 1901, C option 1902, D option 1924। Correct answer है ऑप्शन बी 1901 में गांधी जी को 1901 के सेशन कलकत्ता में पहली बार INC के प्लेटफॉर्म में देखा गया। Question number 24, how many times Gandhi ji became president of INC? कितनी बार गांधी जी INC के प्रेसिडेंट बने? A option 1, option B 2, option C 3, option D 4। Correct answer है ऑप्शन ए, गांधी जी एकमात्र सिर्फ एक बार ही INC के प्रेसिडेंट रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है the first Indian women president of INC. पहली भारतीय महिला प्रेसिडेंट कौन थी INC की? Option A Annie Besant, option B Lakshmibai, option C Aruna Asaf Ali, option D Sarojini Naidu. Correct answer है ऑप्शन डी सरोजिनी नायडू पहली, पहली भारतीय वुमेन प्रेसिडेंट थी INC की। Question number 26, first Indian women president of INC.
यहाँ पे क्वेश्चन होना था फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट, इंडियन वाला हमने पिछले क्वेश्चन में कवर कर लिया है। तो पहली वुमेन प्रेसिडेंट कौन थी INC की? Option A Annie Besant, option B Lakshmibai, option C Aruna Asaf Ali, option D Sarojini Naidu. तो जैसे हमने पढ़ा इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट थी सरोजनी नायडू, पर यहाँ पे पहली वुमेन प्रेसिडेंट की बात की है तो वो है एनी बेसेंट। 1917 के सेशन में ये INC की प्रेसिडेंट रही थी और सरोजनी नायडू 1925 के सेशन में रही थी। तो उस बिहाफ पे पहली वुमेन प्रेसिडेंट है एनी बेसेंट। 27 क्वेश्चन है फाउंडर ऑफ INC, INC का संस्थापक कौन था? A option Dadabhai Naoroji, B option Lord Dufferin, C option A O Hume, D option G K Gokhale. Correct answer है ऑप्शन सी ए ओ ह्यूम, जो रिटायर्ड सिविल सर्वेंट थे, उन्होंने ही INC की फाउंडेशन रखी थी। Question number 28, president of INC of 1960 session, 1916 के INC के सेशन का प्रेसिडेंट कौन था? A option Dadabhai Naoroji, B option A C Majumdar, C option J R Nehru, D option G K Gokhale. Correct answer है ऑप्शन बी ए सी मजूमदार, यानी अंबिका चरण मजूमदार 1916 के सेशन के प्रेसिडेंट थे। 29 क्वेश्चन है the venue of 1931 session of INC, 1931 का जो सेशन हुआ था INC का, इसका वेन्यू यानी लोकेशन कहाँ पे है? A option Lahore, B option Karachi, C option Madras, D option Calcutta. Option correct है इसका बी, कलकत्ता, कराची में 1931 का सेशन हुआ था। कहां पे? कराची में। Thirtieth question, the president of 1931 session of INC, 1931 के सेशन का प्रेसिडेंट कौन था? A option Pandit Jawaharlal Nehru, option B Sardar Patel, option C Mahatma Gandhi, option D Motilal Nehru. Correct answer है सरदार पटेल 1931 के सेशन के क्या थे? प्रेसिडेंट। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। 31 क्वेश्चन है the president of 1906 session of INC, 1906 का जो सेशन हुआ था INC का, इसका प्रेसिडेंट कौन था? A option Gopal Krishna Gokhale, option B W C Banerjee, option C D E Bacha, option D Dadabhai Naoroji. तो 1906 के सेशन के प्रेसिडेंट थे Dadabhai Naoroji. 32, the president of 1940 session of INC, 1940 का जो सेशन हुआ था INC का, इसका प्रेसिडेंट कौन था? A option Subhash Chandra Bose, option B Abul Kalam Azad, option C Pandit Jawaharlal Nehru, option D Sardar Patel. इसका करेक्ट आंसर है अबुल कलाम आजाद 1940 INC session के क्या थे? प्रेसिडेंट थे।
क्वेश्चन नंबर 33 है longest serving president of INC. सबसे लंबे समय काल तक आईएनसी का प्रेसिडेंट कौन रहा है? A option Dadabhai Naoroji, option B Abul Kalam Azad, option C J L Nehru, option D Sardar Patel. इसका करेक्ट आंसर है अबुल कलाम आजाद। 1940 में आईएनसी के प्रेसिडेंट बने, उसके बाद आईएनसी का कोई भी सेशन ना हुआ और 1946 तक यही प्रेसिडेंट रहे। तो करीबन सात साल तक ये आईएनसी के प्रेसिडेंट रहे Abul Kalam Azad. Thirty fourth question है, during the independence of India president of INC. जब भारत आजाद हुआ तो आईएनसी का प्रेसिडेंट कौन था? A option J B Kripalani, B option Mahatma Gandhi, C option Pandit Jawaharlal Nehru, option D Sardar Patel. इसका करेक्ट आंसर है option A J B Kripalani आजादी के समय भारत के आईएनसी के प्रेसिडेंट थे। Thirty fifth question, in which year Mahatma Gandhi presided the session of INC? किस वर्ष महात्मा गांधी जी ने प्रिसाइड किया आईएनसी के सेशन को? A option 1915, option B 1924, option C 1925, option D 1947। Correct answer है ऑप्शन बी 1924 को आईएनसी के प्रेसिडेंट बने थे महात्मा गांधी और ये सिर्फ एकमात्र टाइम बने थे 1924 में। Thirty six, 1905 session of INC was presided by. 1905 का जो आईएनसी का सेशन था उसके प्रेसिडेंट कौन थे? A option Dadabhai Naoroji, B option W C Banerjee, C option D E Bacha, D option G K Gokhale. Correct answer है ऑप्शन डी गोपाल कृष्ण गोखले 1905 के सेशन के प्रेसिडेंट थे और ये पेपर के पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Thirty seventh question, 1905 session of INC was held at which place? ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा जरूरी है। 1905 का जो आईएनसी का सेशन था वो किस स्थान पे हुआ था? A option Calcutta, B option Banaras, C option Lucknow, D option Nagpur. तो 1905 का जो आईएनसी का सेशन था वो हुआ था बनारस में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। Thirty eight question, 1906 session of INC was held at which place? 1906 का जो आईएनसी का सेशन था वो कहां पे हुआ था? और ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। A option Calcutta, B option Banaras, C option Lucknow, D option Nagpur. इसका करेक्ट आंसर है ए ऑप्शन, कलकत्ता में पहला जो 1906 का सेशन था वो हुआ था कलकत्ता में। 39 question, 1938 session of INC was held at which place? 1938 का सेशन आईएनसी का कहां पे हुआ था? A option Faizpur, B option Haripura, C option Tripuri, D option Calcutta. तो 1938 का सेशन हुआ था हरिपुरा में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है, हरिपुरा में हुआ था 1938 का session.
40 क्वेश्चन है 1939 सेशन ऑफ INC, उन्नीस सौ उनतालीस का जो INC का सेशन था was held at which place, वो किस स्थान पे हुआ था? A option Faizpur, B option Haripura, C option Tripuri, D option Calcutta. तो उन्नीस सौ उनतालीस का सेशन हुआ था त्रिपुरी में। एक डिटेल है, 1938 में INC के प्रेसिडेंट बने सुभाष चंद्र बोस। 1939 में एक इलेक्शन हुए, फिर से ये प्रेसिडेंट बने, पर इन्होंने क्या किया, रिजाइन कर दिया। और जो 1939 का सेशन था उसको प्रिसाइड किया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने। तो 38 का सेशन हुआ था हरिपुरा में, 39 का सेशन हुआ था त्रिपुरी में। 41 question, 1937 session of INC was held at which place? 1937 का जो सेशन हुआ था INC का वो किस स्थान पे हुआ था? A option Faizpur, B option Haripura, C option Tripuri, D option Calcutta. 1937 का जो सेशन था वो एकमात्र ओनली सेशन है जो किसी एक गांव में हुआ था, जिसको विलेज सेशन भी बोला जाता है, और ये हुआ था फैजपुर में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। 42 question, at which place INC session was held at a village for first and only time? किस स्थान पे INC का एकमात्र और एक ही बार या पहला विलेज सेशन हुआ था? जैसे ही हमने प्रीवियस, अ, क्वेश्चन में देखा तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, फैजपुर में हुआ था विलेज सेशन। फोर्टी थर्ड क्वेश्चन है, in which year INC session was held at a village for first and only time? किस साल INC का जो विलेज सेशन हुआ था पहली बार और एकमात्र टाइम? 1935, 1936, 1937, 1938। करेक्ट आंसर है 1937 में हुआ था विलेज सेशन फैजपुर में। Forty fourth question, only village session of INC was presided by? जो एकमात्र विलेज सेशन हुआ था INC का उसकी अध्यक्षता प्रिसाइड किसने किया था? A option Subhash Chandra Bose, B option Sardar Patel, C option Pandit Jawaharlal Nehru, D option Abul Kalam Azad. Correct answer है इसका पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने 1937 सेशन की अध्यक्षता की थी। 45 क्वेश्चन है, 1938 session of INC was presided by? 1938 का जो INC का सेशन था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? A option Subhash Chandra Bose, B option Sardar Patel, C option Pandit Jawaharlal Nehru, D option Abul Kalam Azad. Correct answer है ऑप्शन ए, सुभाष चंद्र बोस जी ने 1938 सेशन की अध्यक्षता की थी।
46 question, 1939 session of INC was presided by. उन्नीस सौ उनतालीस का जो INC का सेशन था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? A option Subhash Chandra Bose, B option Pattabhi Sitaramayya, C option Rajendra Prasad, D option Mahatma Gandhi. तो 1939 के सेशन की अध्यक्षता की थी राजेंद्र प्रसाद जी ने। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इस चीज के प्रेसिडेंट थे, क्योंकि 1939 के इलेक्शन तो वैसे सुभाष चंद्र बोस जी जीत गए थे, पर उन्होंने INC को लेफ्ट कर दिया और इस वजह से जो INC का उस साल का सेशन था उसको प्रिसाइड किया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। 47 question, first session of INC was presided by. जो INC का पहला सेशन था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? A option Dadabhai Naoroji, B option Womesh Chandra Banerjee, C option S N Banerjee, D option Gopal Krishna Gokhale. Correct answer है ऑप्शन बी वोमेश चंद्र बनर्जी जी ने पहले सेशन INC के अध्यक्षता की थी इसकी। 48 question, first session of INC was held at. INC का पहला सेशन किस स्थान पे हुआ था? A option Pune, B option Calcutta, C option Bombay, D option Banaras. जो INC का पहला सेशन था 1885 का, उसकी पहले प्लानिंग थी होने की पुणे में, पर पुणे में बीमारी, हैजा बीमारी फैलने के कारण इसका वेन्यू शिफ्ट कर दिया गया बॉम्बे में। तो पहला सेशन INC का हुआ है बॉम्बे, सी ऑप्शन, और ये एग्जैक्ट जगह है गोकुल तेजपाल संस्कृत कॉलेज, गोकुल तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। 49 question, second session of INC was held at. जो INC का दूसरा सेशन था वो कहां पे हुआ था? A option Pune, B option Calcutta, C option Bombay, D option Banaras. तो सेकंड सेशन INC का हुआ था कैलकाटा में, जिसकी अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी जी ने। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, कैलकाटा। 50 क्वेश्चन है, 1924 session of INC was held at. 1924 का जो INC का सेशन था वो किस स्थान पे हुआ था? A option Pune, B option Calcutta, C option Belgaum, D option Nagpur. 1924 का सेशन की अध्यक्षता की थी महात्मा गांधी जी ने। तो महात्मा गांधी जी का जो INC की सेशन हुआ था वो हुआ था ऑप्शन सी बेलगांव। कर्नाटक के बेलगांव में 1924 सेशन जो INC का था उसकी अध्यक्षता की थी महात्मा गांधी जी ने। 51 क्वेश्चन है, viceroy of India during the establishment of INC. Bharat का वाइसरॉय कौन था जब INC की नींव रखी गई? Lord Lytton, Lord Ripon, Lord Curzon, Lord Dufferin. Correct answer है ऑप्शन डी लॉर्ड डफरिन उस समय भारत का वाइसरॉय था। 52nd question, the viceroy of India during the establishment of INC. यहां पे क्वेश्चन वाइसरॉय नहीं है, यहां पे आएगा आपको सेक्रेटरी ऑफ स्टेट।
जब INC की नींव रखी गई, क्योंकि वाइसराय हमने प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन था जब INC की नींव रखी गई? A option Stanley, B option Kimberley, C option James Edward, D option John Matthews. इसका करेक्ट आंसर है किम्बरले। अर्ल किम्बरले जो थे उस समय सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे भारत के जब INC की नींव रखी गई, Earl Kimberley. Fifty third question, the general secretary of INC during its formation. जब INC की नींव रखी गई तो जनरल सेक्रेटरी किसको बनाया गया? A option Dadabhai Naoroji, B option W C Banerjee, C option A O Hume, D option Gopal Krishna Gokhale. तो INC के फाउंडर थे ए ओ ह्यूम और जनरल सेक्रेटरी भी कौन था? A O Hume, retired civil servant, C option A O Hume. Fifty fourth question, in which session did INC declare complete independence to be its goal? INC के किस सेशन में ये डिक्लेयर की गया, ये घोषणा की गई अब INC का जो उद्देश्य है वो है पूर्ण आजादी, भारत की पूर्ण आजादी यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस। तो ये किस सेशन में हुआ था? A option 1922, B option 1929, C option 1931, D option 1947। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, 1929 के सेशन में INC ने डिक्लेयर किया उसका गोल है complete independence. 55 question, who presided Karachi session of INC? INC का एक सेशन हुआ था कराची में, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो कराची सेशन हुआ था 1931 में। ऑप्शन ए है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी है S N Sen Gupta, option C है S C Bose, option D है सरदार पटेल। तो 1931 यानी कराची सेशन की अध्यक्षता की थी सरदार पटेल ने, ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। 56, in which session of INC resolutions for fundamental rights and national economic programme were implemented? INC के किस सेशन में ये प्रस्ताव रखे गए मौलिक अधिकारों के लिए, नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम के लिए कि उनको लागू किया जाए? A option Madras session, option B Lahore session, option C Calcutta session, option D Karachi session. तो ये दोनों रेजोल्यूशन लाए गए थे ऑप्शन डी कराची सेशन में, जो हुआ था 1931। अध्यक्षता हमने प्रीवियस क्वेश्चन में देखा सरदार पटेल जी ने की थी। 57 question, in which year Subhash Chandra Bose left the INC? किस वर्ष सुभाष चंद्र बोस जी ने INC को छोड़ा था? A option 1937, B option 1938, C option 1939, D option 1940। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 1939 में सुभाष चंद्र बोस जी ने कांग्रेस को छोड़ दिया था।
58 question, in which year Mohammad Ali Jinnah left the Congress? Very important, किस वर्ष मोहम्मद अली जिन्ना ने INC को छोड़ दिया था? A option 1906, B option 1913, C option 1920, D option 1940। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने 1920 में INC को छोड़ा था। 1913 में मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीग को ज्वाइन किया था, पर INC की बात करें तो INC को छोड़ा था 1920 में जिन्ना ने। 59, who raised the tricolour flag of independence at the Congress session of 1929? 1929 के कांग्रेस सेशन में किसने तिरंगे को लहराया था आजादी के रूप में? A option Mahatma Gandhi, B option Pandit Jawaharlal Nehru, C option Subhash Chandra Bose, D option Sardar Patel. Correct answer है ऑप्शन बी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने तिरंगे को लहराया था 1929 के लाहौर सेशन में आजादी के रूप में। 60 question, the world word Swaraj, शब्द है Swaraj, first used by Dadabhai Naoroji, जिसको सबसे पहले किसने यूज किया? दादा भाई नौरोजी ने। किस सेशन में INC के? INC के किस सेशन में स्वराज शब्द का उपयोग किया गया दादा भाई नौरोजी के द्वारा? A option 1885, B option 1905, C option 1906, D option 1907। Correct answer है ऑप्शन सी 1906 सेशन में स्वराज वर्ड पहली बार दादा भाई नौरोजी के द्वारा उपयोग लाया गया। Sixty first question, the partition of Bengal was held in which year? Bengal का विभाजन किस वर्ष हुआ? 1903, 1905, 1906, 1907। करेक्ट आंसर है 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन हुआ था। Sixty second, the partition of Bengal was held by whom? Bengal का विभाजन किसने किया था? A option Lord Dufferin, Lord Reading, Lord Hardinge two, Lord Curzon. Correct answer है ऑप्शन डी, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन किया था। Sixty third question, 1907 session of INC was presided by, जो 1907 का सेशन था INC का, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, रास बिहारी बोस, अंबिका चरण मजूमदार। ऑप्शन सी करेक्ट है, रास बिहारी बोस जी ने 1907 का सेशन, जिसे सूरत स्प्लिट भी कहा जाता है, इसकी अध्यक्षता की थी। Sixty fourth question, who among the following was in the first women delegation to address the Congress session? पहली महिला डेलीगेट जिसने कांग्रेस के सेशन को एड्रेस किया था। A option Annie Besant, B option Sarojini Naidu, C option Savitri Phule, D option Kadambini Ganguly. Option D इसका करेक्ट है, कादम्बिनी गांगुली ने 1890 का कलकत्ता सेशन को अटेंड करने वाली पहली महिला डेलीगेट है। 1890 कादम्बिनी गांगुली, कलकत्ता सेशन।
लास्ट क्वेश्चन है, the special Congress session was held in 1920 at Calcutta was presided over by. 1920 में एक स्पेशल सेशन हुआ था INC का, जिसमें नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को चलाने के लिए, तो उसकी अध्यक्षता किसने की थी? लाला लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी। करेक्ट आंसर है लाला लाजपत राय जी ने जो 1920 का स्पेशल सेशन था INC का, उसकी अध्यक्षता की थी। तो इस तरह से ये थे important 65 question Indian National Congress से रिलेटेड, जो आपके किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए क्लास थ्री एग्जाम से लेके UPSC एग्जाम तक हर एक चीज को कवर करता है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है आपको वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। वीडियो लेक्चर को लाइक करें, कमेंट करें, ज्यादा से ज्यादा Share करें और आपके अपने चैनल TheConcept को सब्सक्राइब करें ताकि हम और भी अच्छी वीडियोस और इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस आपके लिए लेके आए। Thank you.